Welcome our YouTube channel Gs with ashu। दोस्तों, bpsc पीटी के लिए सेट लगाते हैं जिसमें बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन को शामिल किया गया है। जो लोग बिहार एसआई मेंस, cdpo या बिहार की किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो वो लोग भी इस सेट को ज़रूर लगाएं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, भारत में निम्नलिखित के आने का सही कालानुक्रम क्या है? आपको दिए गए चार विकल्पों में से कालानुक्रम में सजाना है और नीचे दिए गए कोड का प्रयोग कर सही उत्तर चुनना है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। पहले हो जाएगा दोस्तों नगर संस्कृति, इसके बाद लोहे का हल और इसके बाद आहत मुद्रा चांदी के सिक्के और लास्ट में सोने के सिक्के। निम्नलिखित का भारत में आने का सही कालानुक्रम इस प्रकार है। पहले आया था नगर संस्कृति, फिर था लोहे का हल और इसके बाद आहत मुद्रा और लास्ट में सोने के सिक्के। नगर संस्कृति जो कि हड़प्पा युग में प्रचलित थी, फिर लोहे का हल उत्तर वैदिक काल में और आहत मुद्रा चांदी के सिक्के बुद्ध के काल में और सोने के सिक्के मौर्योत्तर युग में। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने संविधान सभा में वयस्क मताधिकार को पंद्रह वर्ष के लिए स्थगित करने की बात की थी? तो दोस्तों संविधान सभा में वयस्क मताधिकार को पंद्रह वर्ष के लिए स्थगित करने की बात की थी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने। संविधान सभा के वयस्क मताधिकार विषय पर बहस के दौरान मौलाना अबुल आज़ाद ने वयस्क मताधिकार को पंद्रह वर्ष के लिए स्थगित करने की वकालत की थी, किंतु डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद एवं जवाहरलाल नेहरू ने जोरदार ढंग से इसे अपनाने के लिए इसका समर्थन किया था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, कंचो त्यौहार किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश का त्यौहार है?
तो दोस्तों कंचो त्यौहार है जम्मू कश्मीर का। फरवरी 2022 में जम्मू कश्मीर के चेनाब घाटी क्षेत्र में कंचो त्यौहार मनाया गया। यह त्यौहार नाग संस्कृति से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार किस बंदरगाह से संचालित होता था? तो दोस्तों गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार ताम्रलिप्ति बंदरगाह से संचालित होता था। ताम्रलिप्ति गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार का मुख्य बंदरगाह था। ताम्रलिप्ति आधुनिक पश्चिमी बंगाल के मिदनापुर जिले में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, पादप आधारित कोविड वैक्सीन के उपयोग को अधिकृत करने वाला विश्व का पहला देश कौन बना है? तो दोस्तों पादप आधारित कोविड वैक्सीन के उपयोग को अधिकृत करने वाला विश्व का पहला देश बना है कनाडा, जो कि ऑप्शन में नहीं दिया गया है, इसलिए दोस्तों उपयुक्त में से कोई नहीं होगा। कनाडा दुनिया का पहला देश बन गया है जिसने पौधा आधारित कोविड उन्नीस वैक्सीन के उपयोग को अधिकृत किया है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, माउंट मकालू को सफलतापूर्वक स्केल करने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो दोस्तों माउंट मकालू को सफलतापूर्वक स्केल करने वाली पहली भारतीय महिला बनी है प्रियंका मोहिते। माउंट मकालू दुनिया की पांचवी सबसे ऊंची चोटी है जो नेपाल और तिब्बत के सीमा क्षेत्र में 8485 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। 2019 में सफलतापूर्वक माउंट मकालू की चढ़ाई करने वाली पहली महिला महाराष्ट्र की प्रियंका मोहिते बन गई है। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में बिहार के किस जिले के कुढ़नी प्रखंड में पहला टॉयलेट क्लिनिक खोलने की घोषणा की गई है? तो दोस्तों वह जिला है मुजफ्फरपुर। बिहार के मुजफ्फरपुर जिले के कुढ़नी प्रखंड में पहला टॉयलेट क्लिनिक खोलने की घोषणा की गई है।
अगला प्रश्न देखते हैं, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के विकास का सही कालानुक्रम क्या है? आपको क्रम में सजाना है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का ऑप्शन के अनुसार। तो दोस्तों अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के विकास का सही कालानुक्रम हो जाएगा। पहले हुआ था दिल्ली में, फिर लखनऊ में, तब कानपुर में, तब इलाहाबाद में। दिल्ली में दोस्तों यह घटना हुई थी ग्यारह मई अठारह सौ सत्तावन को, लखनऊ में चार जून अठारह सौ सत्तावन को, कानपुर में पाँच जून अठारह सौ सत्तावन को और इलाहाबाद में छः जून अठारह सौ सत्तावन को। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, भारत में आर्द्र भूमियों के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्र किस राज्य में पाया जाता है? तो दोस्तों भारत में आर्द्र भूमियों के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्र पाया जाता है गुजरात राज्य में। भारत में आर्द्र भूमियों के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्र गुजरात में पाया जाता है। दो फरवरी को विश्व आर्द्र भूमि दिवस प्रत्येक साल मनाया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, किस प्रकार की मृदा की जल धारण क्षमता सबसे कम होती है? तो दोस्तों जल धारण क्षमता सबसे कम होती है बलुई मृदा की। मिट्टी की जल धारण क्षमता उसमें मौजूद गाद और कले के कणों के प्रतिशत पर निर्भर करती है। बड़े सतह क्षेत्र वाले यह कण मिट्टी को अधिक मात्रा में पानी धारण करने की अनुमति देते हैं। बलुई मिट्टी में गाद की मात्रा कम होती है, इसलिए अन्य प्रकार की मिट्टी की तुलना में उनमें पानी की मात्रा कम होती है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, अंजुना द्वीप स्थित है। तो दोस्तों अंजुना द्वीप स्थित है गोवा तट पर। अंजुना द्वीप गोवा के पश्चिमी तट पर स्थित एक महत्वपूर्ण द्वीप है जो अपने प्रसिद्ध और सुंदर बीच के लिए जाना जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, कोलदाम परियोजना निम्न में से किस नदी पर स्थित है?
तो दोस्तों कोलदाम परियोजना स्थित है सतलज नदी पर। कोलदाम परियोजना हिमाचल प्रदेश में सतलज नदी पर स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, कुशेश्वर पक्षी अभ्यारण्य किस जिले में है? तो दोस्तों कुशेश्वर पक्षी अभ्यारण्य स्थित है दरभंगा जिले में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों यह प्रश्न। चलिए देखते हैं, देश का दूसरा देश का दूसरा डिजिटल विश्वविद्यालय निम्नलिखित में से कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो दोस्तों देश का दूसरा डिजिटल विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा राजस्थान के जोधपुर में। देश का दूसरा डिजिटल विश्वविद्यालय राजस्थान के जोधपुर में स्थापित किया जाएगा, जबकि देश का पहला डिजिटल विश्वविद्यालय केरल में स्थापित है। अगला प्रश्न देखते हैं और अंतिम प्रश्न है, मार्च 2022 में भारत का पहला digital water data bank aquarium किस राज्य में लॉन्च किया गया है? मार्च 2022 में भारत का पहला digital water data bank aquarium किस राज्य में लॉन्च किया गया है, बताइए। तो दोस्तों भारत का पहला digital water data bank aquarium launch किया गया है कर्नाटक में। मार्च 2022 में भारत का पहला digital water data bank aquarium Karnataka के बेंगलुरु में लॉन्च किया गया है। Thank you.